क्या आप भी अपनी रिटायरमेंट के लिए, अपनी फ्यूचर के लिए पैसा इकट्ठा करने में जुटे हुए हो, अपना कॉर्पस बिल्ड कर रहे हो? वैसे आप ये अमाउंट कैसे तय करते हो? पच्चीस लाख, पचास लाख, एक करोड़, दो करोड़, कितने रुपए चाहिए आपको अपने फ्यूचर प्लानिंग के लिए? कौन डिसाइड करता है आपके लिए? आप करते हो, आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, पेरेंट्स, कौन करता है? वेल, अगर आप भी दूसरों की बातों में सुनकर कर रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आपको फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, पेरेंट्स की बात में आके नहीं अपना अमाउंट डिसाइड करना है, आपको अमाउंट डिसाइड करना है कैलकुलेशन करके, और वही कैलकुलेशन हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, वरना गलत कैलकुलेशन में पड़ जाओगे और फिर सोचोगे कि काश कोई बता देता। वेल, आपको कैलकुलेट करना क्या है? आपको कैलकुलेट करनी है महंगाई। आपको इन्फ्लेशन कैलकुलेटर का इस्तेमाल करके आपको देखना है कि आज से बीस साल बाद जिसके लिए आप पैसा इकट्ठा करना चाह रहे हो वो कितना पैसा होना चाहिए। क्योंकि आपने ये तो ज़रूर अपने घर पे सुना होगा, हमारे बाप दादाओं ने दस लाख रुपए में इतनी एकड़ ज़मीन खरीदी थी, लेकिन क्या वो दस लाख रुपए में एक एकड़ ज़मीन आज मिलेगी? डेफिनेटली not, कहीं नहीं मिलेगी पूरे भारत के अंदर। वैसे ही आज से बीस साल बाद यानी साल दो हज़ार चवालीस के अंदर पचास लाख रुपए की कीमत कितनी होगी? जो चीज़ पचास लाख रुपए में आज आपको मिल रही है वो इन्फ्लेशन कैलकुलेटर में चलिए देख लेते हैं। सिंपल सा, मान लो कि इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई साल दर साल सिर्फ साढ़े छः परसेंट बढ़ रही है, मैंने काफ़ी एवरेज लिया है, वैसे इन्फ्लेशन इससे ऊपर नीचे भी बढ़ती है। तो मान लो अगर साढ़े छः परसेंट के हिसाब से हर साल महंगाई बढ़ रही है तो बीस साल बाद आपके जो पचास लाख रुपए का जो अमाउंट है ना, उसकी कीमत होगी डेढ़ करोड़ से ज़्यादा, one point seven crore rupees. यानी जो चीज़ें आप आज पचास लाख रुपए में ले पा रहे हो, आज से बीस साल बाद साल दो हज़ार चवालीस में वही चीज़ें आपको एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए में मिलेगी। Which means आप जो अपना ड्रीम अमाउंट पचास लाख रुपए जोड़ने की कोशिश कर रहे थे, उस ड्रीम अमाउंट को भूल जाओ, अब ये वाला अमाउंट जोड़ने में जुट जाओ। अब आपके मन में सवाल आएगा कि यार ये अमाउंट जोड़ने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसका भी इलाज मैं इसी वीडियो में बता देती हूँ। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपनी एस I P यानी म्यूचुअल फंड्स के फंड का अमाउंट कैलकुलेट करना है। मान लो अगर आप म्यूचुअल फंड में निवेश करना चाहते हो अगले बीस साल, तो अपनी कोई रैंडम अमाउंट, रैंडम फिगर का इस्तेमाल नहीं करना है। आपको एस I P इस कैलकुलेटर के जरिए आपको कैलकुलेट करनी है कि अगर आपको एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए की ज़रूरत है तो मान लो कि एक एवरेज म्यूचुअल फंड आपको तेरह परसेंट रिटर्न दे रहा है, तेरह साढ़े तेरह परसेंट रिटर्न दे रहा है, तो आपको हर महीने पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये कम से कम एस I P करनी है। अगर आप इस अमाउंट से कम की एस I P करोगे तो ये आपका जो ड्रीम फिगर है one point seven six crore वाला, वो आपको नहीं मिल पाएगा। और एक और छोटी सी चीज़ बता देती हूँ कि जो आपका जो रिटर्न वाला अमाउंट है एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए, वैसे इसके ऊपर टैक्स भी लगाती है सरकार, इसके ऊपर आपको लगेगा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन यानी कि दस परसेंट का टैक्स लगेगा, which means करीब करीब आपके सत्रह लाख रुपए तो सिर्फ और सिर्फ टैक्स में ही चले जाएंगे। Which again comes to my original point कि आपको कम से कम पंद्रह हजार पाँच सौ रुपए की तो एस I P करनी ही करनी है। वेल, अगर आप टैक्स के बाद भी इसी अमाउंट को बरकरार रखना चाहते हो तो आप पाँच सौ रुपये या दो सौ चार सौ रुपये से अपनी एस I P का अमाउंट बढ़ा भी सकते हो। लेकिन हाँ, इस केस में आपको इस ड्रीम अमाउंट पे पहुंचने के लिए अपनी एस I P को स्टेप अप यानी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। एक ही अगर आप चाहें तो अमाउंट शुरुआत से लेके बीस साल तक बरकरार रख सकते हैं, तब जाकर आप अपने फ्यूचर को अच्छी तरह प्लान कर पाओगे और वो सभी चीज़ें ले पाओगे जो आज के पचास लाख रुपए के अंदर आप उस समय लेना चाहते हो। Crux of the story is कि आप अपनी रिटायरमेंट का अमाउंट, अपना फ्यूचर का अमाउंट जो है, अपना रिटायरमेंट कॉर्पस जो है, वो किसी भी रैंडम, किसी भी किसी की कही गई फिगर पे ना कैलकुलेट करके, इन्फ्लेशन यानी महंगाई कैलकुलेट करके डिसाइड करें और उसके बाद अपने एस I P का अमाउंट डिसाइड करें। अगर आपको भी ये वीडियो और हमारी कैलकुलेशंस पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसे और उम्दा कैलकुलेशंस और इस तरह के हैक्स के लिए आपको फॉलो करना होगा, सब्सक्राइब करना होगा Paisa Live.